मोहन और सोहन ने एक संपत्ति में इतना रुपये और इतना रुपये का निवेश किया। छः महीने बाद सोहन अपना हिस्सा वापस लेता है। वर्ष के अंत में उनका लाभ इतना हुआ, तो मोहन द्वारा अर्जित लाभ कितना होगा? सबसे पहले रेशियो में है तो इसको काट लो, यानी हम कह सकते हैं कि देखो एक चीज़ तो आपको मालूम है कि यहाँ पर प्रॉफिट इक्वल्स टू क्या होता है, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम। आप कितना इन्वेस्टमेंट करें और कितने समय के लिए करें वही आपकी प्रॉफिट होती है। तो इन्वेस्टमेंट का रेशियो यहाँ पर क्या दे रखा है, इनका इन्वेस्टमेंट का रेशियो दे रखा है थ्री इज टू फोर का। अब बोला क्या गया है भाई, बोला ये गया है कि ठीक है छः महीने बाद सोहन ने अपना हिस्सा निकाल लिया। अब ये था मोहन और ये था सोहन। सोहन ने छः महीने के लिए अपना निवेश किया, मोहन ने कितना बारह महीने के लिए निवेश किया। तो मोहन की इन्वेस्टमेंट यानी प्रॉफिट कितना हुआ थर्टी सिक्स और सोहन के प्रॉफिट कितनी हुई ट्वेंटी फोर। लेकिन एक्चुअल में इनके प्रॉफिट कितनी मिली है फाइव फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी मिली है, यानी छः चार दस तीन दो पाँच एक छः। सिक्स की वैल्यू कितनी है भाई, ये है, इसका नब्बे गुना ज़्यादा है। तो आपको बोला गया है कि मोहन द्वारा अर्जित लाभ कितना होगा और मोहन की वैल्यू कितनी है थर्टी सिक्स है, ओहो हो नौ गुना है। मोहन की वैल्यू कितनी है थर्टी सिक्स है, तो इसका जो प्रॉफिट होगा वो भी थर्टी सिक्स टाइम्स होगा और ये कितना हो जाएगा नेछक चौवन, यानी कि लास्ट का डिजिट फोर आना चाहिए और फोर एक ही ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर टू। कितना भी छोटा कैलकुलेशन हो, कितने भी छोटे मल्टीपल से आपको मल्टीप्लाई करना, अगर लास्ट डिजिट का ऑप्शन एक ही, ओहो दो ऑप्शन है भाई, मैं ऐसे नहीं कर सकता, माफ़ कीजिएगा। नौ छः चौवन और नौ सत्ताईस, सत्ताईस और पाँच कितना होता है सात पाँच बारह बत्तीस, हालांकि ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो हम यहाँ से मैं समझाना ये चाह रहा था कि अगर आपका लास्ट डिजिट मैच कर रहा है तो कितना भी छोटा से छोटा कैलकुलेशन हो आपको उसी से आगे चलना है, और नहीं मैच कर रहा तो फिर और भी मैंने बहुत सारी चीज़ें बता के रखा ही है। अगर छोटा कैलकुलेशन है तो आप तो कर ही पाओगे, छत्तीस गुना नौ तो कर ही पाओगे। बड़ा कैलकुलेशन है तो डिजिट एंड सम लगाओ, उसका मल्टीपल लगाओ, डिविजिल विभाज्यता का नियम लगाओ, ये सब चीज़ें आप यहाँ से चेक कर सकते हो।